हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल बेदेगेड़नी में ये वीडियो हमारी टोयल जनरल इंगलिक्स बर्गवोक इंपोर्टेंट कोश्चन अंसर सीरीज की फूर्थ वीडियो है अगर आपने प्रीविएस थ्री वीडियो नहीं देखी है तो आप आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम जो भी न्यू वीडियो अप्लोड करें उसका नोटिपिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे आपको 5-6 कोश्चन हम प्रोवाइट करेंगे 4 मार्क्स बाले कभीता का सीरसक है जीवन एक भजन है भजन कारते भक्ती या प्रेरगी क्या आप सीरसक से सहमत हैं तो हमारा अंसर है यस, we do agree with the title because the poem praises life यस, we do agree with the title because the poem praises life प्रेस जानी होता है प्रसंसा करना हां हम सीरसक से सहमत हैं क्योंकि यह कभीता जीवन की प्रसंसा करती है जनरली, people have a pessimistic nature जनरली, people have a pessimistic nature पैसिमिस्टिक यानी होता है निरासाबादी नेचर यानी प्रकरती आन तोर पर लोगों में निरासाबादी प्रकरती होती है बहुत जली negative thoughts आ जाते हैं लोगों के मन में कई धार्मिक बेकती भी जीवन की सुख सुविदाओं को त्यागने के लिए लोगों को प्रिदित करते हैं religious यानी होता है धार्मिक they say this world is an illusion they say this world is an illusion illusion यानी होता है भ्रम बे लोग कहते हैं कि यह दुनिया एक भ्रम है they say this world is an illusion people get attracted towards false things people get attracted towards false things लोग जूटी बातों की तरफ आकरसित जल्दी हो जाते हैं they are lured to enjoyments and commit sin they are lured to enjoyments and commit sin sin यानी होता है पाप तो बे लोग भोग विलास के लिए लालज करते हैं और पाप करते हैं they are lured to enjoyments and commit sins enjoyment के लिए भोग विलास के लिए पाप करते हैं लोग they then are punished they then are punished फिर उन्हें सजा दी जाती है they say they must care for future life they say they must care for future life बे कहते हैं कि उन्हें भविस्ट के जीवन की देखवाल करनी चाहिए but the port says it is wrong but the port says it is wrong कभी कहता है कि ये गलत है life is real, life बास्तविक है life is earnest life जिंदगी इमानदार है life is real, life is earnest life जो हमारी जिंदगी है वो बास्तविक है और जीवन इमानदार है one must not sit idle one must not sit idle हमें बेकार नहीं बैठना चाहिए he should act in the living present not caring for future nor or past he should act in the living present not caring for future nor or past उसे अपनी जिंदगी में ना तो भविस्ट की ना ही अपने अतीत की चिंता करनी चाहिए साम मीन सा सॉंग ओप्रेज बजन कारते प्रसंसा का गीत यह साम का जो मीनिंग है बहे प्रसंसा का गीत हम एक बार फिर्स से देख लेते हैं answer अमारा अमारा question था the title of the poem a साम of life साम मीन से डेवोशनल और इंस्पारिंग सॉंग डू यू अग्री विद दा टाइटल हमें क्या आप इस टाइटल से एग्री हैं साम of life वो हमें बताना है तो अमारा answer था yes we do agree with the title because the poem praises life generally people have a pessimistic nature अपको screenshot ले ले लेना है many religious persons to exhort people to give up comforts of life they say this world is an illusion people get attracted towards false things they are lewd to enjoyments and commit sin they then are punished they say they must care for future life but the poet says it is wrong life is real, life is earnest one must not sit idle he should act in the living present not caring for future nor or past I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी end तक हमर साथ बने रहने के लिए धन्यवाई